हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? EverExam में आप सभी का स्वागत है। मैं अवनीश। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। बहुत दिन से बच्चे मुझसे मुझसे बोल रहे हैं कि सर डी डी की क्या कट ऑफ जाएगी या फिर आपका जो आने वाली वैकेंसीज है उनके बारे में बता दीजिए एक बार। तो वैसे तो मैं ये वीडियो बनाता नहीं हूँ कि वैकेंसीज कब आ रही हैं कब नहीं आ रही, जब तक मुझे श्योरिटी ना मिल जाए कि आपके निकल रही हैं या आपके काम की है, तभी मैं आपकी वीडियो बनाता हूँ। ऐसे नहीं कि एकदम निकला कोई भी नोटिफिकेशन आपको बता दिया, यदि आपको पता भी नहीं है उसके बारे में फिर भी आप उसके बारे में बता रहे हैं। तो कुछ चीज़ मैं बता देता हूँ कि अभी बच्चे बहुत सारे डाउट में हैं या बच्चों ने आपका SSC JE mains का एग्जाम दिया है, खाली बैठे हुए हैं, सुबह शाम आपके व्हाट्सएप में मैसेज कर रहे हैं, अरे ये क्वेश्चन सही हुआ, ये क्वेश्चन गलत हो गया, अरे डेप्यूटेशन वाले क्वेश्चन नंबर मिलेंगे, अरे सेंट्रल वाटर कमीशन की जो वैकेंसी है वो जीरो हो गई, अब क्या कर सकते हैं। ऐसे ऐसे क्वेश्चन बच्चों के आ रहे हैं। बेटा SSC JE mains हो चुका है 2022 का, अब जो आप कर सकते थे आपने कर लिया, अब एसएससी को करना है वो करेगा। आप सिर्फ अपना टाइम खराब कर रहे हैं उसको सोच के कि उस एग्जाम में क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता। वो हो चुका है, उसका जो होना था वो हो गया, अब जो बचा हुआ है आप उस पर काम करिए जो आपके एग्जाम आने वाले हैं। वरना क्या होगा कि मान लो उसमें आप आगे पीछे के एक नंबर से रह गए तो आने वाले एग्जाम में कुछ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपकी सिविल इंजीनियरिंग ऐसी होती है कि यदि आप एक बार छोड़ दो ना पढ़ना उसको तो दोबारा उसको कवर नहीं कर पाओगे। ये आपको पता है, मुझे पता है ये चीज़ें, हम तो इतने साल से पढ़ा रहे हैं। यदि मैं आपको दो तीन साल दो तीन महीने पढ़ाना बंद कर दूँगा कोई सब्जेक्ट तो मेरी चीज़ें याद नहीं रहेंगी। तो यहाँ पे हमेशा चीज़ें इस चीज़ का कि रिवीजन कैसे कर रहे हैं आप, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। पहले मैं आपको डिफरेंट टाइप की जो वैकेंसीज है उसके बारे में बता देता हूँ जो फॉर श्योर है कि वो एग्जाम आपके होने ही होने हैं। SSC JE 2023 का नोटिफिकेशन आपके पास आ ही जाएगा, अक्टूबर में पेपर होने वाला है। और सबसे बड़ी वैकेंसी आपके लिए यही है कि आप इस पर अभी से काम करना स्टार्ट कर दो, क्योंकि भाई देखो अप्रैल आ गया है और अक्टूबर आते हुए आपको पता नहीं चलेगा कब में टाइम चला गया। मैं गारंटी दे रहा हूँ इस बात को। और हो सकता है कि वहाँ पे उस टाइम पे आपके और एग्जाम, एक बड़ा एग्जाम फंस जाए, फिर आपको लगेगा कि मैं ये करूँ या ये करूँ। तो ध्यान रखना इस बात को कि अभी से अपने आप को प्रॉपर तैयार रखिए कि आपको किसी और एग्जाम के लिए टाइम भी देना पड़ जाए तो आप देंगे उसके लिए। आप ये नहीं करेंगे कि भाई मेरे पास ये कंप्लीट नहीं हुआ वो कंप्लीट नहीं हुआ। तो SSC JE 2023 के लिए अक्टूबर में फोर्थ श्योर एग्जाम होने वाला है, तो उसकी प्रिपरेशन आप करिए। मैं ये नहीं कह रहा कि मुझसे करिए, आपका जिससे मन करे उससे कर लीजिए आप, ठीक है। आपको लगता है कि वो बेहतर पढ़ा रहा है या वो वहाँ से आपके पास कवरेज अच्छे हो रहा है तो आप पढ़ लीजिए, लेकिन पढ़ना बहुत ज़रूरी है। यदि आप सोचो कि मैं तो सिर्फ टाइम खराब करूँगा व्हाट्सएप बैठ के, मैं देख रहा हूँ ना मेंस में बहुत अच्छे अच्छे बच्चे थे हमारे पास, आजकल क्या कर रहे हूँ, आजकल सिर्फ अपना टाइम खराब कर रहे हैं व्हाट्सएप पे अपने टाइम अपने मैसेज करके क्या हो सकता है क्या हो सकता है। पता है यार सबके अंदर होती है वो चूल एक बार की कि भाई पेपर का लेवल कैसा गया है, डेप्यूटेशन वाले क्वेश्चन में नंबर मिलेंगे नहीं मिलेंगे, जीरो तो नहीं हो जाएंगे, कैसी कॉपी चेक होएगी, कौन कॉपी चेक करेगा, लड़के तो नहीं आया, वो सब चीज़ें सही हैं, लेकिन आप उसके अंदर कुछ बदलाव नहीं कर सकते। यदि आप कोई क्वेश्चन गलत करके आए हैं तो करके आए हैं, उसको आप सही नहीं कर सकते। इस बात को आप जितनी जल्दी मान लोगे आपका टाइम उतना जल्दी बच जाएगा। दूसरा एनडब्ल्यूडी का एग्जाम है जो सिर्फ डिप्लोमा वाले बच्चे दे सकते हैं, आप देख देख लेंगे। और यूकेपीएससी का एग्जाम री एग्जाम दोबारा से होने वाला है।
एचपीपीएससी का एग्जाम है, डब्ल्यूपीएससी स्टेट ए जे के एग्जाम है, जो आपके ओ एस एस सी जे का एग्जाम है। ये सब आपके फोर श्योर एग्जाम है जो होने वाले हैं। बहुत सारे बच्चे इन एग्जाम के अलावा भी किसी प्रिपरेशन कर रहे होंगे, तो आप करिए, लेकिन सबसे जरूरी है आपके पास कि आप सिविल इंजीनियरिंग पढ़ते रहिए, आप रिवीजन करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, ठीक है। आपको थ्योरी से मन नहीं कर रहा तो आप क्वेश्चंस कर लीजिए, क्वेश्चन से मन नहीं कर रहा तो आप थ्योरी पढ़ लीजिए, लेकिन इंडल्ज रहिए, है ना। मतलब क्या है, दोनों के दोनों चीज़ें जो मेरे पास हैं उनसे आप हमेशा इनकलकेट रहिए, हमेशा चीज़ों को हमेशा याद करते रहिए, वरना क्या होगा कि भूल जाएंगे चीज़ें। बहुत सारे फॉर्मूलेस हैं, पाँच से सात छः हज़ार फॉर्मूले आपके सिविल इंजीनियरिंग के, आप याद नहीं करेंगे तो भूल जाएंगे उन चीज़ों को, तो आप इनको कंप्लीट करिए। अब सबसे बड़ा जो बवंडर है वो ये है यूपीएससी जेई का एग्जाम। सर एक बच्चा मेरे से बोला सर इसका सिलेबस बता, बता दो क्या है। एक पूछा मुझसे कि टेस्ट सीरीज क्या है, मैंने पूछा किसने बोला टेस्ट सीरीज, तो उसने मुझे लिंक भेजा एक वीडियो का, उसमें बच्चे इसमें एक बंदा बता रहा है, ठीक है, ऐसे टीचर की मैं बुराई नहीं करूंगा, वो बता रहा है कि भाई आपका जो पेपर है वो होने वाला है, उसका सिलेबस बता दिया लोगों ने। भाई एक बार नोटिफिकेशन पढ़ लो ढंग से यार, नोटिफिकेशन आप पढ़ लोगे तो आपको क्लियरिटी हो जाएगी कि इसमें कोई भी आपके पास कोई भी आपके पास रिटन एग्जाम नहीं होने वाला है। यहाँ पे आपका मेरिट बेस पे होगा, आपके टेंथ में नंबर क्या है, ट्वेल्थ में नंबर क्या है, आपके जो डिप्लोमा आपने या बीटेक करी है उसमें कितने नंबर है, आपने कोई हाई क्वालिफिकेशन करी है उस पर क्या है, उसमें एक इंटरव्यू के लिए आप शॉर्ट लिस्ट होंगे, इंटरव्यू होगा, उसके बाद आपको लिया जाएगा, ठीक है। ये आपके पास एक प्रोसेस है, इसमें कोई ना टेस्ट ज्वाइन करनी है, ठीक है, ना कोई इसमें आपका सिलेबस है, बस इंटरव्यू के लिए अपने आपको तैयार रखिए, आपने सिविल इंजीनियरिंग पे कमांड बनाई है, बस इतना काम करना है, ठीक है। तो लोगों का काम है वीडियो बनाने का, उसको आप छोड़ो। जो मेन चीज़ें मैं बता दी मैंने आपको, ना मैं इसकी इसलिए वीडियो बनाई है, मैं चाहता था इसमें बारह तेरह पंद्रह हज़ार व्यू ले जाता था इस वीडियो बना के, लेकिन मुझे नहीं बनानी ना, मुझे नहीं चाहिए ऐसे फालतू की बकैती, है ना। जो प्रोसेस है आपके पास मैंने आपको बता दिया है। टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट जो आपके पास है वो लगाइए, ठीक है। बीटेक में जो नंबर आए वो लगाइए अच्छे से। आपने कोई एमटेक किया हुआ है तो उसको भी आप लगा सकते हैं साथ में एडिशनल क्वालिफिकेशन में। आपके नंबर अच्छे होंगे तो आप शॉर्ट लिस्ट होंगे, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। इसमें कोई भी आपके पास सिलेबस नहीं है जो आपको प्री मेंस करना है, रिटन एग्जाम निकालना है, ऐसा कुछ नहीं है। दूसरा सबसे बड़ा बवंडर आपके पास rrb je का है और यूपीपीएससी ए का है। कुछ लोगों ने तो rrb je का बैच स्टार्ट कर दिया है, वैकेंसी कुछ पता नहीं है कि कब आएगी, है ना, लेकिन बैच स्टार्ट है। बेटा rrb je की वैकेंसी मैं भी डिपार्टमेंट में हूँ तो मुझे पता है कि अभी तक तो कोई कोई मे, मेरे पास आया नहीं इन्फॉर्मेशन, ठीक है, फॉर श्योर इन्फॉर्मेशन नहीं आई है मेरे पास, लेकिन बताया जा रहा है कि एक प्रोसेस में चला गया है। अब वो कब तक वापस आए वो हमें भी नहीं पता कब तक वापस आएगा, लेकिन ध्यान रखो इस बात का कि rrb je का, का या एसएससी का एग्जाम भी हुआ तो प्री एग्जाम में नॉन टेक आएगा, और हो सकता है कि अक्टूबर के एग्जाम के टाइम पे आपका ये दोनों एग्जाम एक दूसरे को क्लैश करें। यहाँ आपका टेक्निकल चल रहा होगा, यहाँ आप नॉन टेक पढ़ रहे होंगे, तो चीज़ों को बैलेंस नहीं कर पाएंगे, मैं आपको बता रहा हूँ अभी। तो उससे अच्छा ये है कि आप एक काम कर लीजिए कि भाई अभी से अपनी तैयारी प्रिपरेशन अच्छे से कर लो, आएगा भी तो आपको दो तीन महीने मिलेंगे, उसमें आप नॉन टेक अच्छे से कर लोगे। भाई जीएस और रीजनिंग तो आप पढ़ ही रहे हैं, बच्चों आपके पास अर्थमेटिक वो आप कंप्लीट कर ही लेंगे, ठीक है, कितना आता है अर्थमेटिक, तीस मार्क्स का, वो आप कंप्लीट कर लेंगे। बट ना तो आप ये पढ़ रहे और ना आप ये पढ़ रहे हैं, ठीक है। फिर आप कुछ नहीं पढ़ रहे, आप सिर्फ क्या देख रहे हैं, ठीक है, किसी मास्टर ने किसको मगन कहा, किसी को गगन कहा, आप ये, ये देखते फिर रहे हैं बस, ठीक है। किसी की थाट देख रहे हैं, कुछ कुछ ही वो देख रहे हैं, है ना। तो ये सब देखो, मैं मना नहीं कर रहा मत देखो, बट अपने जो अपना टारगेट है वो, वो उसको अचीव करने की कोशिश करो, क्योंकि ये हर साल देखते रहोगे, ठीक है। अपना क्या हो रहा है उस चीज़ के लिए। और आप इंजीनियर्स हो, आपको चीज़ें समझानी नहीं पड़ेगी आपको खोल खोल के कि बेटा ये होता है, एक्स इक्वल्स टू वाई होता है, आपको पता है कि लाइफ में क्या करना है, कैसे नहीं करना है, ठीक है। अब RRB je की या यूपीपीएससी एक ही वैकेंसी आएगी तो मैं आपको बता दूंगा, उससे पहले आप सिर्फ अपने सिविल इंजीनियरिंग को अच्छे से करिए, स्ट्रॉन्ग करिए, वो बहुत जरूरी है इस टाइम पे, है ना। मैं, मैं नहीं चाह रहा कि भाई आप सिर्फ खाली बैठो, क्योंकि इंजीनियर्स के लोग बात करते हैं कि इंजीनियर्स ये जो हमारे घर, हमारे जो डिपार्टमेंट में काम कर रहा है, हमारे स्टूडियो में काम कर रहा है ना, ये आपका इंजीनियर है। इंजीनियर की इतनी बुरी हालत है, इतने बुरे भी इंजीनियर नहीं है, ठीक है, जो आप समझा रहे हो कितनी बुरी हालत है उनकी, वो अपनी लाइफ में अच्छा कर रहे हैं जिनको करना है, ओके। तो इतना हमें बेचारा मत, मत बनाओ कि हम बेचारे हैं, हम वैसे डिमोटिवेट रहते हैं, हमको आप और डिमोटिवेट करो कि हाँ ये जो स्टूडियो में काम कर रहा है ये भी हमारा एक इंजीनियर है, ये मैकेनिकल इंजीनियर है, ये सिविल इंजीनियर है, ऐसे ऐसे बोल रहे हैं लोग बाग। तो भाई लोगों का काम है बोलना, उनको बोलने दो, हमें पता नहीं कि हम क्या कहाँ जा सकते हैं, क्या कर सकते हैं। और भाई वैकेंसी हर साल आ रही है, आपके अंदर दम होगा तो आप ले लोगे, सिंपल कंसेप्ट ये है। और अपने अंदर दम रखिए, प्रैक्टिस करिए, अपने आप को हमेशा अवेयर रखिए कि मैं कहाँ से कर सकता हूँ, ठीक है। अब वैसे तो आपको कुछ ज़्यादा ज्ञान की प्राप्ति करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप अपने आप ही सोचते हो कोर्स देखने आया होगा, या फिर आ, अब पता नहीं क्यों भी फालतू में यहाँ पे बकवास करने आ गया। लेकिन यदि आपको कुछ चीज़ अच्छी लगती है, बड़ा भाई होने के नाते मैं बताऊंगा, मेरा काम है बताना, लोग आप उसको मानो या मत मानो। बहुत से बच्चे ओल्ड स्टूडेंट हैं जो एक बार चीज़ें पढ़ चुके हैं पहले, कुछ है फ्रेशर जो बिल्कुल नए आए हैं, उन दोनों के लिए प्रोसेस सेम है कि सबसे पहले आपको क्या, क्या करना है, अपने सिलेबस को कंप्लीट करिए। अब सिलेबस को कंप्लीट कैसे करें, सिलेबस आपके पास है, उसके अंदर टॉपिक लिखे हुए हैं, चाहे आप किसी का कोर्स परचेस करो, कोर्स लो, ठीक है, कोर्स से करो, किसी की PDF मिल जाए तो PDF से करो, किसी का यूट्यूब के चैनल मिल जाए वहां से करो, कहीं से भी करो, लेकिन आपका सिलेबस पे आपको स्टिक रहना है और उसके सारे नोट्स आपके पास होने चाहिए। ये ना हो कि नोट्स से कुछ चीज़ें बाहर हो जाए, इनको सबको कलेक्ट कर लो, क्योंकि मटेरियल एक पास एक, मेरे पास एक बार आना चाहिए, यदि वो मेरे पास नहीं होगा तो हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो पहले अपनी इस चीज़ को कंप्लीट करिए अच्छे से, ठीक है। दूसरा, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं टीसीएस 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 क्या है, मैंने आपको दिखा दिया 2022 से क्वेश्चन के कैसे आ रहे हैं, और मैं आपको डीडी के सारे क्वेश्चन करवा दूंगा एक बार में ही, सोइल के अलग, इन्वायरमेंट के अलग, सबके अलग, और आपको PDF फॉर्म में भी दे दूंगा, तो आपको समझ में आ जाएगा कि पेपर का लेवल कैसा आ रहा है। क्वेश्चंस हार्ड नहीं आ रहे हैं, बस क्वेश्चंस थोड़े आप कंसेप्चुअल आ रहे हैं, तो आपको छोटी छोटी चीज़ों पे ध्यान देना पड़ेगा। आप क्या करते हैं, प्रीवियस क्वेश्चन को रट लेंगे, बस रटने से थोड़ी काम चल जाएगा, आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। मैं गुस्सा नहीं हो रहा हूँ, आप सोच रहे हो गुस्सा हो रहा हूँ, बट क्या है कि गुस्सा इसी को लेके आता है कि एक तो भाई वैकेंसीज कम होती हैं, आपको मानना पड़ेगा इंजीनियरिंग का, और ऊपर से आप ढंग से पढ़ते नहीं हैं। सिर्फ मैं देख रहा था, मेरे पास एक मेंस का ग्रुप है जिसमें आपके पास ढाई सौ तीन सौ बच्चे हैं, दो तीन ग्रुप है ऐसे, तो उसमें क्या है कि उसमें बच्चे क्या बात कर रहे हैं, तीन सौ चार सौ मैसेज आ रहे हैं, पाँच सौ मैसेज आ रहे हैं, तो बच्चों के पास टाइम है ना यार, तो वो काम कर रहे हैं, तो अपना टाइम इसमें लगा रहे हैं, तो कहाँ जाएगा और जो पेपर है वो ख़राब होएगा कहीं ना कहीं।
आप सोचते हो मैं एक महीने पहले पढ़ के पेपर निकाल लूँगा, नहीं, बहुत से बच्चे आईपीएल देख रहे हैं, ठीक है। तो यार अपने ऊपर तुम्हें टारगेट करना पड़ेगा, जो इस टाइम में पढ़ रहा है, आईपीएल तो बाद में देख लोगे आप, सुबह शाम तक आता है। अपना फिक्स रखिए टाइम कि मुझे पढ़ाई करनी है तो इतने में करनी है। आईपीएल हर साल आएगा, आप एक साल नहीं देखेंगे ना तो उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप पे फर्क पड़ जाएगा, पर आपकी लाइफ पे फर्क पड़ जाएगा इस चीज़ का, यदि आप ढंग से नहीं पढ़ाई करेंगे तो। दूसरा, कोर्स कंप्लीट कर लिया है, अब मैं बिल्कुल आपको एक लदा फुदा तरीका बताऊंगा, जो लोग कहेंगे कि ऐसे नहीं हुआ है, वो दिन लद गए, ऐसा नहीं होता, लेकिन आपको उसी पे फॉलो करना है, वहीं से आपका नंबर आएगा। सबसे पहले आपने जब ये पूरा पूरा कोर्स कंप्लीट कर लिया तो आपको सबसे पहले SSC JE के पीवाई के क्वेश्चन लगाने हैं, और स्पेशली 2016 से लेके 2022 तक के लगाने हैं। उससे पहले क्वेश्चन छोड़ दो, वो सब नहीं आता अब, ठीक है, वो बहुत पुरानी बात हो गई, इस पे काम करिए आप। 2016 से लेकर 2022 तक के सारे क्वेश्चन आपको लगाने हैं, और जो चीज़ें यहाँ पे कवर नहीं हुई हैं उनको अपने कोर्स में कंप्लीट करिए, क्योंकि ये आपको बताएगा, आपका चेक लगाएगा ये कि आपने जो अपने नोट्स बनाए हैं वो प्रॉपर बने हैं या नहीं बने हैं, वो सब बताएगा आपको। दूसरा, उसके बाद एक टफ टास्क मैं आपको दे रहा हूँ, ESC PY के क्वेश्चन लगाइए, जो आपके एसएससी के लिए इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चंस क्या होते हैं ना, ये गीता है, आपके सिविल इंजीनियरिंग की गीता है ये। यदि आपने ये कर लिया ना तो समझ लो कि आपके जो कॉन्सेप्ट है ना वो बहुत खतरनाक हो गए हैं एक बार में, यदि आपने ये कर लिया है तो। क्योंकि लोग क्या करते हैं, कर ही नहीं पाते इन क्वेश्चंस को। तो आपको ESC PY का काम करना है, उसमें मैं आपकी हेल्प कर दूंगा। बहुत सारे क्वेश्चन मैं आपको ESC करवा रहा हूँ, अभी मैं कोर्स में करवा रहा हूँ, फिर मैं आपके यूट्यूब पे भी करवा दूंगा, उसके लिए टेंशन मत लीजिए। और टॉपिक वाइज सब्जेक्ट वाइज करवाए जाएंगे। तो उससे क्या होगा, ESC question आपने एक बार कर लिए, उनको रटना नहीं है, आप रट के बैठ जाते हैं क्वेश्चन को, थोरोली करिए उनको, उनके साथ जिए थोड़ा सा क्वेश्चन के साथ कि क्या पूछा जा रहा है क्वेश्चन में आपके पास ये। यदि आप उनको जी गए तो छोटे मोटे क्वेश्चन अपने आप लगा दोगे, क्योंकि ESC ऐसे क्वेश्चन ले देता है और हर हर पॉइंट से क्वेश्चन आया है, हर पार्ट से क्वेश्चन आया है, कुछ नहीं छोड़ा होगा ESC ने, सारे क्वेश्चन यहाँ पे दिए हैं और उन्हीं के सब क्वेश्चन आपके ESC में SSC JE में पूछे जाते हैं जो ESC के आते हैं। तो आपको ESC का वॉल्यूम वन वॉल्यूम टू कहीं, कहीं से भी ले लो, जो भी आपको अच्छा लगे वो वो आपको कंप्लीट करना है, ठीक है। उसके बाद साथ साथ आपको टेस्ट सीरीज जरूर देनी है, टेस्ट सीरीज अभी से दीजिए। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, पेपर से एक महीने पहले बैठेंगे और टेस्ट सीरीज देना स्टार्ट करेंगे, उसमें तो आपको फुल लेंथ देने हैं। अभी आपको सब्जेक्ट वाइज टेस्ट सीरीज देनी है कि मैं इस वाले टॉपिक से कितना सीख पाया हूँ। नंबर कम आने टेस्ट में आपको टेंशन नहीं लेनी है, आप जो चीज़ें गलत हुई हैं उनको लिख लीजिए अपने मटेरियल के अंदर और बाबा उसको रिवाइज करिए। भाई पूरा प्रोसेस है, ऐसा नहीं है छूमंतर हो गया, ठीक है, कि मैंने आपको चार सौ रुपये कोर्स निकाला या मैंने आपको पाँच हज़ार का कोर्स निकाला और आपका नंबर आ जाएगा, ऐसा नहीं होता है। पढ़ना आपको खुद पड़ेगा, खुद ही पढ़ना पड़ेगा। ये जो कोर्स मैं आपको दूंगा या जो मैं आपको पढ़ाऊंगा उसमें वो बच्चा भी होगा जो उसे पढ़ के टॉप कर देगा, और वो बच्चा भी होगा जिसका नंबर जो फेल हो जाएगा पेपर में, नंबर नहीं आएगा उसका। तो कोर्स तो वही है, कोर्स में दिक्कत नहीं है, दिक्कत आप में है कि आप उस चीज़ को कैसे पढ़ रहे हैं, कैसे उस डायरेक्शन में आपको लेके जा रहे हैं, और तुम्हारा भाई उस चीज़ के लिए हेल्प करेगा आपको हर पॉइंट पे जहाँ पे आपको दिक्कत होगी, ठीक है। बट जेन्युइनिटी के साथ आपको भी लगना है यार, मैं अकेला कुछ नहीं कर सकता, ठीक है। अभी आपको लग रहा होगा कि भाई क्लास यूट्यूब पे अब एक घंटा हो रही है, पर हो रही है ना रोजाना, और उसमें हम ऐसी दे रहे हैं आपको कि भाई जो आपके एग्जाम की डिमांड है, मैं वो ही नहीं कि बस कुछ भी करवाए जाऊँ, जो आपके एग्जाम में आएगा वही उसी पे मैं फोकस करता हूँ हमेशा। मुझे पता है कि टीसीएस के क्वेश्चंस पे सबसे ज़्यादा खतरनाक लगता है लोगों को, भाई क्या ही पूछ लिया, तो हम करेंगे कवर उन चीज़ों को और आपको नए नए क्वेश्चन भी लेके आऊँगा।
आपने ये बार कंप्लीट कर लिया, टेस्ट ही दे दिया, आपको मिड मिड अगस्त तक ये सब चीज़ें कंप्लीट करनी पड़ेंगी। उसके बाद जो आपके पास बचा हुआ है डेढ़ महीना, उसमें सिर्फ revision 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 revision. मान लो इस टाइम पे आपका rrb je भी आ गया तो आपको टेंशन नहीं है, आपको टेंशन नहीं है। आपको क्यों क्या पता है, आपको पता है कि भाई मैं कर दूंगा, मैंने चीज़ें अभी कंप्लीट कर ली है, अब मुझे सिर्फ रिवीजन करना है, तो चीज़ें आप आसानी से कर लोगे, आपको दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। और इस टाइम पे मैं हम आप सबकी हेल्प करते हैं लास्ट मोमेंट पे एग्जाम के टाइम में, तो करेंगे, बट आपको प्रोसेस यही फॉलो करना है। उसके बाद यदि बचता है तो बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर एक यूथ की बुक आती है, उसमें आपके पास क्या होगा, वॉल्यूम वन वॉल्यूम टू दोनों आते हैं। अब इतनी मोटी बुक, इतनी मोटी बुक पचास हज़ार साठ हज़ार क्वेश्चन के अंदर आपकी पूरी एनर्जी को लॉस कर देता है ये ये बुक। आपने उसको पढ़ना स्टार्ट किया, मोटी बुक पढ़ के आप उसको खरीद लेते हैं कि बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे, कवर कितने लोग कर पाते हैं उसको, कंप्लीट नहीं कर पाते, क्योंकि क्या है रिपीटेशन क्वेश्चन का और इतना सारा वेट, इतना सारा क्वेश्चन आप कंप्लीट करने बैठेंगे ना सोहेल को, तो आपका बुद्धि घूम जाएगी कि क्या ही पढ़ रहा हूँ मैं ये, ठीक है, पूरा किल कर देगा आपका टाइम, पूरा किल कर देगा टाइम। तो उससे अच्छा ये है कि मैं आपका उसमें कुछ आपकी हेल्प करूंगा कि उसमें जो अच्छे क्वेश्चन हैं उसको निकाल लेते हैं और फिर उसको आपको पढ़ा देते हैं एक बार कि अच्छे अच्छे क्वेश्चंस क्या रहेंगे, तो उससे आपका टाइम बच जाएगा कि आपको हर एक क्वेश्चन नहीं करना पड़ रहा, ठीक है, वो हम कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है, उससे आपके एग्जाम में भी फायदा होगा आपको, तो वो आप टेंशन मत लीजिए उस चीज़ की। दूसरा, ये सब आप कंप्लीट कर ली कर लीजिए, तो अब क्या होगा, फिर आपके पास मिड अगस्त में रिवीजन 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 के लिए टाइम मिल जाएगा और आप अच्छे से कर लोगे। तो भाई अभी से अपना पढ़ने का स्टार्ट करिए, चाहे आप कहीं से करिए, अपने आप को रेगुलरिटी में लाइए, ठीक है, रेगुलरिटी में लाएंगे तो चीज़ें आपके अच्छे से हो पाएगी, ठीक है। और बच्चे बोल रहे हैं कि सर यूट्यूब पे थोड़ा थ्योरी पे काम करिए। थ्योरी मैंने स्टार्ट किया था, कॉन्क्रीट टेक्नोलॉजी मैंने कंप्लीट किया, पर बच्चे वहाँ पे मुझे लग रहा है कि आजकल आईपीएल में ज़्यादा ज़्यादा फोकस है उनका, या सिविल इंजीनियरिंग के के अलावा और सब काम कर रहे हैं, ठीक है, बट पढ़ाई में नहीं कर रहे हैं, तो कोई बात नहीं, जब एग्जाम आएगा तब पढ़ाई कर लेना आप, है ना, क्योंकि आपको तो सब कुछ याद रहता है। तो हम क्या है, हम है ना क्वेश्चन प्रैक्टिस पे ज़्यादा ध्यान देंगे। हम अब वो काम करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है टीसीएस पैटर्न, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जरूरी है कि टीसीएस पैटर्न में जो क्वेश्चंस आए हैं उन पर काम किया जाए। तो वो आपका एक बैच लाया जाएगा जिसमें हम क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, जो नए नए क्वेश्चंस होंगे आपके एग्जाम के लिए आ सकते हैं, उन पर अभी काम करना स्टार्ट कर दिया मैंने, क्वेश्चंस इकट्ठे करने स्टार्ट कर दिए हैं, वो आपके अलग अलग जगह से सोर्स से लिए हैं, पर नए क्वेश्चंस होंगे जो आपने बहुत कम देखे होंगे, जिनमें आपको दिमाग लगाना पड़ रहा है या फिर उसको सोचना पड़ रहा है कि क्वेश्चंस में क्या ही बोल दिया, वो सारे क्वेश्चन करवाए जाएंगे, ठीक है। तो हम करेंगे अच्छे से, कुछ क्वेश्चंस आपके अपने आप भी बनाए जाएंगे जो I S course से रिलेटेड होंगे, तो वो एक बैच लिया जाएगा, उसमें प्रीवियस से क्वेश्चंस नहीं होंगे, है ना, जो आपके एसएससी के या फिर ईएससी करवाए जा रहे हैं वो सब आपके यूट्यूब पे करवाए जाएंगे, ठीक है, वो हम काम करेंगे। तो अच्छे से उसको करके भाई आप पढ़ लीजिए जहाँ पे आपको पढ़ना है। वैसे चल रहा है कोर्स डिफरेंट टाइप का, आपको लगता है कि मैं अच्छा पढ़ा रहा हूँ तो मुझसे पढ़ लो, किसी को आप और लगता है कि वो पढ़ा रहा है तो वो अच्छा पढ़ा रहा है तो उससे पढ़ लीजिए, पर पढ़ना बहुत जरूरी है आपके लिए, क्योंकि हमें भाई हमने जो बीड़ा उठाया है ना, मैं या फिर और जो सर आपके यूट्यूब पे पढ़ा रहे हैं, जो इंडिविजुअली अपना चला रहे हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, मैं उनकी बात नहीं कर रहा जो किसी बड़ी कंपनी से जुड़े हुए हैं, वो चला रहे हैं अपना, उनका उनसे मुझे मतलब नहीं है। लेकिन जैसे मैं हूँ या फिर और सर हैं, ठीक है। जो अपने आप चलाने की कोशिश कर रहे हैं उनका मेन टारगेट ये होता है कि इंजीनियर्स की जो यहाँ पे कंडीशन है ना, जो लोग समझते हैं कि, कि ये तो बेचारा है, इसकी नौकरी नहीं लगेगी, या हमारे स्कूल में काम करने वाला इंजीनियर है, उन सोच से बाहर निकल सको आप, ठीक है। आपको एक अच्छा इंजीनियर बना सके। आप कॉलेज में नहीं पढ़ पाए अच्छे से तो कोई दिक्कत नहीं, आप यहाँ पे पढ़ो अच्छे से, हम आपको पढ़ाने के लिए तैयार है, बस आपको पढ़ना है अच्छे से, प्रैक्टिस करनी है अच्छे से और रिवीजन करना है अच्छे से, उस पर आप काम करिए, चीज़ें बढ़िया हो जाएंगी अपने आप, ठीक है। वरना क्या है, लोगों का काम होता है सोचना, कहना, और आपको कहते रहेंगे वो। आप अच्छा बन जाओगे तो आपके पीछे लग जाएंगे, आप अच्छा नहीं बन पाए या कुछ नहीं कर पाए तो आपके आगे खड़े हो जाएंगे आप। तो उनका काम है, वो अपना काम कर रहे हैं, पूरी शिद्दत से कर रहे हैं लोग बाग, बस आपका काम है कि आप उस काम को अच्छे से कर रहे हैं, शिद्दत से कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो आप बोलोगे तो मैं थ्योरी वाला पार्ट भी स्टार्ट कर दूंगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। एक आपके पेड क्वेश्चन चल रहा है सब्जेक्ट, एक आपके यहाँ पे चल जाएगा। तो क्या है कि थोड़ा सा मैं मटेरियल स्टार्ट अभी बना रहा हूँ जो आपकी पीपीटी फॉर्म में होगा। पीपीटी फॉर्म में क्या होता है, थोड़ा जल्दी हो जाती है चीज़ें, आसानी से आपकी कवर भी हो जाएंगी, फिर क्वेश्चन प्रैक्टिस भी हो जाएगी। वरना क्या है, मैं लिख के पढ़ाऊंगा तो बहुत सारा टाइम लग जाएगा और एक घंटे में आपका सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा। आप क्या सोच रहे हो कि यूट्यूब पे एक घंटे क्लास करने से आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा? यदि आप एक घंटे क्लास रोज भी करेंगे तो तीन सौ पैंसठ दिन में तीन सौ पैंसठ घंटे क्लास हो पाएगी और चार सौ घंटे का सिलेबस है आपके SSC JE का, जो आप सिविल इंजीनियरिंग में पढ़ेंगे मिनिमम। और उसमें भी आपका सैटरडे संडे आएगा, फिफ्टी फोर डेज वो आप वो हटा दीजिए, तो आ, मतलब सौ दिन आप हटा दीजिए, तो आप दो सौ दिन में दो सौ घंटे पढ़ के क्या आप पूरा सिलेबस कंप्लीट कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए आपको पढ़ना तो पड़ेगा, चाहे आप किसी कोर्स से पढ़ रहे हो, वो चीज़ आपको कवर करनी पड़ेगी। वहाँ पे आप फोकस्ड होते हैं। यूट्यूब पे क्या है, बच्चा एक दूसरी गर्लफ्रेंड ढूंढता रहता है, है ना, या पढ़ेगा नहीं ढंग से। तो क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए बच्चे आते हैं जो सीरियस होते हैं। मेरे पास मैक्सिमम बच्चे सीरियस ही आते हैं जो पढ़ाई कर रहे होते हैं, चाहे या कहीं वो कोचिंग करे हो चुके हैं और उनको लग रहा है कि अब हम ढंग से क्वेश्चन प्रैक्टिस ही करनी है, वो हम करेंगे ढंग से, है ना। अभी अभी टाइम है पेपर में तो सोच रहे हैं, तो मैं भी सोच रहा हूँ कि अभी थोड़ा सा धीरे धीरे करेंगे क्वेश्चन प्रैक्टिस आपके यूट्यूब पे, पर अभी मैं थ्योरी वाले पे काम कर लूँगा अच्छे से। दूसरा, कोर्स में जब बच्चा पढ़ता है ना तो उसके अंदर क्या होता है, उसका माइंडसेट ये होता है कि मैंने पैसा दिया है, मैं ढंग से पढ़ूंगा। और ढाई तीन तीन घंटे क्लास होती है तो कंप्लीट हो जाएगा। जैसे मैंने अभी इक्कीस मार्च को बैच स्टार्ट किया है, मेरा जो बैच है वो अगस्त के फर्स्ट वीक में कंप्लीट हो जाएगा, मुझे पता है कि हम उसको कंप्लीट कर देंगे। तो वो क्या है कि जब इतनी जल्दी आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, कोई करवाने वाला है तो रिवीजन भी हो जाएगा आपका, जब साथ साथ कर रहे हैं तो आप। तो वो चीज़ जरूरी है आपके, उसके लिए आप काम करिए। और बुक कौन सी यूज़ करें, कुछ कौन सी यूज़ ना करें, इनसे बाहर कुछ नहीं जाता है, आप इसे करिए। बुक के चक्कर में मत पड़िए कौन सी बुक होगी। वरना टीसीएस की बुक मैं ला रहा हूँ, जो नए क्वेश्चंस होंगे वो आपको कहीं नहीं मिलेंगे, उसके लिए आपको टाइम चाहिए। जून में आपकी बुक आ जाएगी, बाबा नहीं पूछेंगे मुझसे, जून में आपकी बुक आ जाएगी, उसको आप देख लेना, ठीक है। उसमें ये क्वेश्चंस नहीं होंगे जो यहाँ पे दिखे हुए हैं। Got it? तो ये सब आपको काम करना है। आपको कुछ सजेशन देनी है तो आप दे सकते हैं, आप उसके लिए तैयार है। लेकिन भाई क्लास करने आना है, ये नहीं कि आप दो दिन क्लास करने आते हैं तीसरे दिन गायब हो जाते हैं, है ना भाई। दूसरा जो आपको पढ़ा रहा है उसको भी एक मोटिवेशन चाहिए ना। यदि मैं अपने कुछ आ, बहुत बहुत ही ज़्यादा बिजी टाइम में से आपके लिए एक डेढ़ घंटा निकाल कर ला रहा हूँ, तो वो आपके लिए ला रहा हूँ, अपने लिए नहीं ला रहा हूँ, आपके लिए ला रहा हूँ। तो आपको उसके उसका थोड़ा सा सम्मान करना चाहिए मुझे, मेरे हिसाब से तो। क्योंकि आजकल क्या है, आजकल सम्मान खो गया है, टीचर टीचर का सम्मान नहीं करता, बच्चे टीचर का नहीं करते, वो चीज़ खो गई है कहीं ना कहीं। यदि आप किसी पे विश्वास करें तो आपको बिल्कुल दिल खोल के विश्वास करना पड़ेगा, नहीं कर रहे हैं तो छोड़ दो फिर, मत करिए विश्वास, फिर कहीं और पढ़ लीजिए। कर रहे हैं तो फिर उस पर विश्वास करिए कि वो पढ़ाएगा तो वो पेपर में आएगा, हम उसको पढ़ेंगे, कवर करेंगे। और साथ में ये और ये आपको बताएंगे कि कितना अच्छा पढ़ा रहा है आपका मास्टर, ये चेक लगाता है, ये ये क्वेश्चन आपके कवर हो रहे हैं आपके थ्योरी पढ़ के तो आप बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं, नहीं तो नहीं पढ़ रहे हैं अच्छा, ये आप ध्यान रखिए, ठीक है। तो ज्ञान की प्राप्ति आपको बहुत हो चुकी है, मैं ज़्यादा ज्ञान की प्राप्ति देता नहीं हूँ, लेकिन प्लीज़ टाइम मत खराब करिए अपना, ढंग से पढ़ाई कर लीजिए, ठीक है। क्लासेस का टाइमिंग मैं आपको बता दूंगा, यूट्यूब पे क्लासेस हम करेंगे, पर आपको करनी आनी आनी है रोजाना, उससे आपकी चीज़ें मजबूत होंगी। और आप आएंगे तो मैं भी कंटिन्यूटी में रहूँगा ही हमेशा हमेशा, ऐसा नहीं है कि मैं डिसकंटिन्यू हो जाऊँगा। आप बोलते हो सर ये चीज़ स्टार्ट करते हैं फिर बंद कर देते हैं, उसका मेन कारण तो आप ही होते हैं कि कल आज आप आए, कल आप आते ही नहीं है, तो मुझे लगता है कि बच्चों को पसंद ही नहीं आ रही जो चीज़ें हैं, है ना। यू अब क्या है कि ऐप में सब चीज़ टाइम से चलती है, मुझे पता है कि वहाँ पे कवर करना है हमें, बच्चे आते हैं वहाँ पे, उनको पता है, फोकस्ड होते हैं वो चीज़ों में। यूट्यूब पे नहीं हो रहे हैं बच्चे फोकस्ड आजकल, वो सिर्फ देखने आते हैं कि हाँ क्या चल रहा है, आज मास्टर क्या पहन के आया है, या फिर किसकी कौन गर्लफ्रेंड है, उसको देखने आ रहे हैं। वो चीज़ मत करिए, प्रैक्टिस कर लीजिए, मौके हैं, मौके को बना लीजिए, ठीक है। कोई भी आपकी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, और मैं आपको मिलूंगा फिर नेक्स्ट क्लास के अंदर। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत। ढंग से पढ़ाई कर लीजिए।